आज हम बना रहे हैं क्रीमी मैंगो सेप्रा केक इसे पेले हम पतीली को प्रीहीट करने रखेंगे उसके बाद हम मोल को ग्रीस एंड डस्ट करेंगे फिर केकी त्यारी करेंगे इसके की त्यारी के लिए ये मेरे पास है वन कप मेदा जिसमें मैंने वन टेबल स्पून कॉर्न फ्लॉर मिक्स किया है और टू टी स्पून बेकिंग पाउटर है वन फोर्थ टी स्पून नमक है पिसा हुआ ये टू टेबल स्पून क्रीम है वन फोर्थ कप मैश्ट मैंगो है इसमें दो लार्च साइज एक और वन फोर्थ कप आयल है ये थोड़ा सा तक्रीबर एक चुट की ग्रीन कलर है ये हाफ कप प्लस टू टेबल स्पून दानेदा छीनी है ये ये येलो कलर है ये भी हम वन एट टी स्पून यूज करेंगे केक की त्यारी के दुरान सबसे पिले ब्रेंडर जप में हम शूगर डानेगे ओएल और एक शामिल करेंगे इसमें मैं हाफ टी स्पून वनीला एससंस यूज करूंगी इस जग में हम मैंगो ये मैंगो प्यूरी आप ले ले या मैश्ट मैंगो ले ले ये भी शामिल कर देंगे और एक मिनट के लिए इनको ब्लेंड करेंगे अब ब्लेंड की हुए मिक्सर को हम बॉल में निकाल लेंगे स्पैचुला की मदल से अच्छी तरह ये सारा मिक्सर निकाल लेना है अब हम ये दो दो टेबल स्पून ये खुशक अजसा डालते चाहेंगे और इसमें फोल्ड करते चाहेंगे एक ही डाइरेक्शन में आपने फोल्ड करना है लोकवाइस को माना है जेंटली फोल्ड करना है आपने अब हम इसमें ये टू टेबल स्पून क्रीम भी शामिल कर देंगे और इसे भी मिक्स कर देंगे अब इस बैटर को हम टू पोर्शन में डिवाइड कर देंगे हाफ हाफ एक में ग्रीन कलर शामिल कर देंगे और एक में एक चुटकी येलो कलर शामिल करेंगे देंगे मैंने दोनों कलर मिक्स कर लिये हैं येलो कलर लिया था मैंने 1 ⅛छ टीश्पून और ग्रीन कलर मैंने 1 ⅛ टीश्पून लिया था मुझे वह कम लगा था मैंने मजीद 1 छ शामिल कर लिया टोटल इस शामिल कर लिया टोटल वन फूर्थ टी स्पून ग्रीन कलर इसमें किया है यह राउंट केक मोल्ड है इसको मैंने ग्रीस करके डस्ट करके रख लिया था अब हम यह थोड़ा-थोड़ा मिक्सर इसमें डालेंगे टू टेबल स्पून डाल लेते हैं येलो कलर और इसके उपर हम डालेंगे टू टेबल स्पून ग्रीन कलर फिर इसी के उपर टू टेबल स्पून शेलो कलर फिर डाला क्रीम कलर फिर इसके उपर चाई का शेलो कलर टू टेबल स्पून क्रीम कलर इसी तरह ये दोनों मिक्सचर हम इसके उपर डाल देंगे मैंने सारा बेटर मॉल्ड में डाल लिया है अब एक टुटपिक की मदद से इसके उपर थोड़ा सा डिजाइन बना देंगे और इसे बेक करने रख देंगे अमने पैन को पतिली में रख दिया है अब इसको ढख कर 40 मिनट तक बेक करेंगे पतिली के उपर एक ऐसा डकन दिया है जिससे कहीं भी स्टीम रिलीज ना हो उसके उपर एक इंच रख दी है इसे 35 तू 40 मिनट तक बेक करेंगे 35 मिनट बात मैं चेक करूंगी अब केक बेक हो चुका है इसे बेक होने में 35 मिनट लगे हैं तकरीबान हाफ इंच के फ्लेम पर इसे बेक किया गया था अब इसे निकाल कर ठंडा करेंगे मोल्ट को निकाल लिया गया है अब इसके उपर एक कपड़ा देखकर सूती कपड़ा दिया है इसे दस मिनिट पड़ा रहने देंगे जब केक ठंडा हो गया था तो इससे मैंने प्लेट में निकाल लिया था बहुत ही सोफट और टेस्टी केक रेड़ी हुआ है अगर आपको यह मेरी वीडियो अच्छी लगे तेसे लाइक और शेयर करना ना बूलिएगा थेंक यू फर वाचिंग इट ओकीची अलहाफेज